तो एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे बृहस्पति जब आपके डे नाइन चार्ट में विभिन्न भावों में स्थित होते हैं तो ये क्या परिणाम देते हैं। इस वीडियो में जानेंगे बृहस्पति अगर आपके डी नाइन चार्ट में चतुर्थ हाउस में स्थित हैं तो ये आपको क्या परिणाम देने वाले हैं। देखिए, चतुर्थ हाउस में बृहस्पति का आना ये दिखाता है कि आपकी जो पूरी लाइफ है, ओवरऑल जो आपकी लाइफ है, उसके ऊपर इसका इफेक्ट पड़ेगा। आपके प्रोफेशनल करियर पर, आपकी डोमेस्टिक जो स्थिति है लाइफ की उसके ऊपर, और आपकी जो माताजी हैं उनका रोल आपके स्पाउस के जीवन में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा, या यूँ कहें कि आपकी माताजी का रोल आपकी मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। हो सकता है कि आपकी जो माताजी हैं उनकी चॉइस का आपका लाइफ पार्टनर हो, या आपकी माताजी के साथ आपके लाइफ पार्टनर की काफ़ी अच्छी बनती हो, ये हो सकता है। तो हम ये मान सकते हैं कि बृहस्पति का यहाँ पर होना ये दिखा रहा है कि आपका जो जीवन साथी होगा वो आपकी माताजी को बहुत अच्छा सपोर्ट करेगा और आपकी माताजी भी उनको बहुत अच्छे से सपोर्ट करने वाली होंगी। ये स्थिति में आपकी जो डोमेस्टिक लाइफ है काफ़ी अच्छे होने के आसार हैं। आप अपनी जिम्मेदारियों को काफ़ी अच्छे से निभाने वाले हैं, भले ही आपके घर में किसी भी प्रकार का कार्य हो, आप उस पर पूरा पूरा फोकस करने वाले। अब बृहस्पति की ये स्थिति ये भी दिखाती है कि आपको करियर में भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट मिलेगा मैरिज के बाद। ये स्थिति में आप अपनी डोमेस्टिक जो लाइफ है उसको और आप अपने करियर को बहुत अच्छे से बैलेंस करके चलेंगे, और ऐसी स्थिति में करियर में जो भी आप कुछ सोचने वाले हैं, जो भी आप कुछ करने वाले हैं, जो भी आपने टारगेट डिसाइड करा है, वो टारगेट आपको इजीली अचीव हो सकता है। तो करियर में आपके ग्रोथ होगी, आपको एक नई पहचान मिल सकती है। आपका जो घर परिवार होगा उसकी स्थितियों में बहुत बड़ा कोई बदलाव हो सकता है। बृहस्पति की ये स्थिति ये भी दिखा रही है कि आपकी जो मैरिड लाइफ होगी काफ़ी शांतिपूर्ण रहेगी, वो काफ़ी अच्छी रहेगी। अगर यहाँ बृहस्पति खराब स्थिति में है तो कुछ मामलों में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ सकती हैं, यानी कि आप अपने करियर को और अपनी डोमेस्टिक लाइफ को बहुत ज़्यादा बैलेंस करके नहीं चल पाएंगे। आपका फोकस ज़्यादा डोमेस्टिक लाइफ पर रहने से आपके जो करियर है उसमें उतनी ज़्यादा ग्रोथ नहीं होगी। तो आप इसको इस प्रकार से देख सकते हैं। बृहस्पति की स्थिति यह भी दिखाती है कि आपका जो जीवन साथी होगा वो बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो सकता है और आपकी मदर का जो स्पिरिचुअल कनेक्शन है उनके साथ वो बहुत ही अच्छा हो सकता है। ये स्थिति आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा भाग्य लेकर आएगी आपके जीवन में, और आपकी लाइफ को काफ़ी बेटर बनाने के लिए बृहस्पति इस स्थिति में आती है। तो हम ये कह सकते हैं कि आपकी लाइफ जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएगी, आपकी फैमिली में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आता जाएगा, आपकी फैमिली लाइफ एक अच्छे स्टैंडर्ड वाली हो सकती है। आपकी फैमिली लाइफ काफ़ी अनुशासित होगी, काफ़ी सही प्रकार से होगी और परिवार के जो सदस्य हैं उनके बीच में संबंध बहुत ही अच्छे रहेंगे। तो सब सदस्य एक दूसरे को सपोर्ट करके चलेंगे और करियर में आपको इंस्पायर करने वाला आपका स्पाउस होगा। इसी तरह आपकी मदर का रोल भी आपके करियर में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है।
तो आप कहीं ना कहीं अपनी मैरिड लाइफ के साथ साथ अपने घर के कार्यों पर भी पूरा फोकस करेंगे। ये स्थिति आपको कोई बहुत बड़ा प्रॉपर्टी जैसा लाभ दिखाती है या घर की स्थितियों में, परिस्थितियों में बहुत बड़ा परिवर्तन होना या मैरिज के बाद एक अच्छा घर आपके पास होना और घर में बहुत सारे स्पिरिचुअल कार्य होना ये दिखाता है। बृहस्पति की इस स्थिति में आपको मैरिज के बाद स्पेशली जो Jupiter से जुड़े हुए जो कार्य क्षेत्र हैं उनमें ज़रूर ट्राई करना चाहिए। आप किसी को कोई परामर्श दे सकते हैं, टीचिंग का फील्ड है, फाइनेंस का फील्ड है, कोई आध्यात्मिक क्षेत्र है जिसमें आप जाना चाहते हैं, या ऐसा ही आप कोई अगर बिजनेस करना चाहें तो भी हो सकता है। तो बृहस्पति की ये स्थिति आपको काफ़ी अच्छी तरीके से इम्प्रूव करेगी, आपकी लाइफ को काफ़ी अच्छे से इम्प्रूव करेगी और आप अपने करियर के जो डिसीजन लेंगे मैरिज के बाद वो काफ़ी यूनिक हो सकते हैं, वो वो काफ़ी अच्छे भी हो सकते हैं। तो करियर आपका आगे बढ़ेगा ही, आपकी जो लाइफ है वो भी काफ़ी आगे बढ़ेगी इसके साथ साथ। तो कुछ इस प्रकार के परिणाम बृहस्पति देंगे यहाँ जब भी वो चतुर्थ हाउस में स्थित होंगे। एक और बात यहाँ पर यह है कि बृहस्पति का इस स्थिति में होना आपकी संतान होने के बाद आपकी जो इम्प्रूवमेंट है आपकी लाइफ में ज़्यादा आएगा और कहीं ना कहीं आपकी संतान का जो रोल है आपकी लाइफ में वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है मैरिज के बाद। और आपका उनके साथ कनेक्शन, आपके माताजी और आपके स्पाउस का आपकी संतान के साथ कनेक्शन बहुत ही अच्छा हो सकता है।